मेरा नाम है फिनब और आजके इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ टॉफ फाइब घातक एंडॉइड अप्लिकेशन के बारे में जिसे आपको डेफिनेटली से ट्राइ करना चाहिए तो यार अगर वीडियो पसंद आ जाए तो लाइक कर देना इस वीडियो को तू फिर चलो यार राइट पे बताता हूँ इन आप्स के बारे में ओके तो सबसे पहले मैं आप लोग को एक बोनस आप्लिकेशन के बारे में बता देता हूँ जो है इस्टेटस सेवर नौ हम लोगों ने बहुत सारे स्टेटस सेवर आप्लिकेशन देखे हैं लेकिन ये काफी यूदीक सा आप्लिकेशन लगा मुझे आप इस application के help से official whatsapp, gb whatsapp और even business whatsapp के status को save तो कढ़ी सकते हो और साथ ही साथ आप उसे directly as a wallpaper भी set कर पाऊगे और उसे repost भी कर पाऊगे तो काफी कमाल का application है जरूर से install करना बात करते हैं first application की तो यहाँ पर जो हमारा first application है वो है testing catalog तो इस application के help से आप play store के किसी भी application या फिर games के beta version को try कर सकते हो बहुत बार ऐसा होता है कि play store पे beta program कभी कभी full हो जाता है तो आप अगर वहाँ से beta user नहीं बन पाते हो तो वो कम आप यहाँ से कर पाऊगे इसके अलावा यहाँ पर आपको category voice application search करने का option मिल जाता है जिससे आप easily किसी भी application को search कर सकते हो और उसके बाद आपको जिस किसी भी application के beta version को try करना है आपको उस पर click करना होगा उस पर click करने के बाद आपको opt-in का एक option देखनी को मिलेगा आपको simply उस पर tap करना है और उस पर tap करने के बाद आपको become a tester के option पर click करना होगा और इतना करने के बाद आप beta user बन जाते हो तो काफी कमाल का application है definitely से check out करना हमारा second application is scheduled तो इस application के help से आप normal message, call या फिर whatsapp message को schedule कर सकते हो तो आपको simply करना क्या होगा कि कोई भी message type करना है जो भी आपको send करना है message type करने के बाद आपको अपने whatsapp contact को select करना है जिसे आपको message send करना है उसके बाद आप इसमें time और date set कर सकते हो कि किस दिन और कितने बज़े आपका message send होगा उसके बाद आपको उपर में tick mark के option पे click करना है और फिर आपका message schedule हो जाएगा तो काफी useful सा application है एक बार ज़रूर से try करना next application की पात करें तो हमारा next application है dark mode तो इसे application के help से आप Instagram को dark mode में use कर सकते हो Google Play Store and Google Photos को dark mode में use कर सकते हो हाला कि ये dark mode वाला feature अभी बस Android 10 में available है जिसे आप settings में जा करके enable कर पाओगे लेकिन अगर आपका phone Android 10 पे run नहीं कर रहा है तो ये application आपके उस ख्वाप को पूरा करेगा आपको बस करना क्या है कि इस application को open करके dark mode के option पे click करना है और आपका काम हो गया तो बहुत ही फारा application है definitely से install करना जो fourth application इस list में वो है wemos तो basically इस application का use करके आप दो-दो OS को एक साथ अपने phone में run कर सकते हो और इस application में आप सारे rooted applications का भी use कर पाओगे और ये जो OS है वो work करता है Android Lollipop 5.0 पे तो अगर आप चाहो तो एक OS में personal काम कर सकते हो और एक में official काम कर सकते हो suppose अगर आपको एक OS में YouTube देखना है और दूसरे में अगर पढ़ाई का काम करना है तो आप वो इसमें कर सकते हो साथ ही साथ आप इसे floating tab में भी use कर पाओगे इसके अलावा यहाँ पे जो इसका notification panel है वो भी change है तो काफी सही application है एक बार try करना तो बनता है जो fifth and last application इस वीडियो का वो है fake screen तो इस application के help से आप अपने current screen पे एक fake screen एड़ कर पाओगे suppose आप train में travel कर रहे हो और आप अपने phone में कोई message बढ़ रहे हो और ऐसे में अगर कोई बन्दा जो आपके बगल में बैटा है वो आपके phone में जांकता है तो आप उस वक्त इस application को enable करके अपने main screen को hide कर सकते हो तो आपको करना क्या है कि इस application को open करना है और application open करने के बाद आपको इस तरह का interface देखनी को मिलेगा जहाँ पर आपको next के option पर click करना है उस पर click करने के बाद आपको gallery पर click करना है और फिर किसी भी image को select कर लेना है और start पर tap कर देना है और आपका काम हो गया तो काफी useful सा application है तो बस इतना ही था यार आज के इस वीडियो के लिए अगर वीडियो पसंद आ गई हो तो ठोको like comment फेको, share करो इस वीडियो का अपने friends और families के साथ और सुनोना अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया है तो please जाते जाते चैनल को subscribe कर दीजिएगा और उस bell icon को भी press कर दीजिएगा तो मिलते हैं अगले और नए exciting वीडियो में तब तक के लिए goodbye and take care